हेलो फ्रेंड्स, UPSC Exam में आपका स्वागत है। सो, आज हम ancient history का यहाँ पे लेक्चर नंबर 20 स्टार्ट करने जा रहे हैं, state structure and the Varna system in the age of the Buddha. So part number 1 है। सो इसे मेनली दो हिस्सों में डिवाइड किया जाएगा। सो Varna System के बारे में हमने डिटेल में देखा था, ठीक है। यहाँ पे ये जो RS Sharma बुक का ये वाला जो चैप्टर है, इसमें बहुत सारी बातें हैं जो हम पीछे यहाँ पे जो लेक्चर जो हमने किए हैं उसमें हम कर चुके हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी यहाँ पे कुछ चीज़ें नहीं हैं, सो उसके बारे में हम देखेंगे कि क्या क्या है। सो, सबसे पहले यहाँ पे Second Urbanization के बारे में देख लेते हैं। सो, फर्स्ट जो अर्बनाइजेशन थी वो स्टार्ट हुई थी जो इंडस वैली सिविलाइजेशन, ठीक है, जो हड़प्पन काल था। सो, वहाँ पे हमने फर्स्ट अर्बनाइजेशन देखी थी। अब उसके बाद यहाँ पे Second Urbanization शुरू हो जाती है फिफ्थ सेंचुरी बीसी से। सो आर्कियोलॉजिकली के द्वारा फिफ्थ सेंचुरी बीसी से ऑनवर्ड्स यहाँ पे शुरू हो जाता है नदरन ब्लैक पॉलिश्ड वेयर, जो फेस है ये गंगेटिक प्लेन्स के आसपास का जो इलाका है, ठीक है, वहां पे ये शुरू हो जाता है। और यहाँ पे ये जो वेयर्स थे ये बहुत ज़्यादा ग्लॉसी और शाइनिंग थी। यहाँ पे ये जो पोट्री की यहाँ पे जो टाइप थी ये बहुत ही ज़्यादा शाइनिंग थी, ठीक है। तो यहाँ पे जो मेटल मनी है वो भी क्या हो जाता है, यहाँ पे शुरू हो जाता है, ठीक है। हमने जैसे कि लास्ट में देखा था कि जो पंच मार्क्ड कॉइन्स हैं वो शुरू हो जाते हैं इस टाइम पीरियड के दौरान, यहाँ पे क्लियर है। सो यहाँ पे जो कानपुर डिस्ट्रिक्ट वहाँ पे एक सर्वे किया गया था जो बताता है कि यहाँ पे जो पीजीडब्ल्यू फेस था, मतलब कि जो पॉलिश्ड ग्रे वेयर फेस था, अब उससे यहाँ पे जो ये वाला पीजीडब्ल्यू फेस है ये वाला, तो ये तीन गुना बड़ा है किससे, जो black and red ware face हमने पहले देखा था, जो मेनली गंगेटिक प्लेन्स के ऊपर वाला जो एरिया था वहीं तक सीमित था। लेकिन अब यहाँ पे ये जो N northern black polished ware यहाँ पे ये वाला फेस है ये बहुत जगह तक यहाँ पे फैल चुका था। जैसे कि आप यहाँ पे ये वाला जो डार्क सर्कल यहाँ पे देख सकते हैं, ये जितना भी था यहाँ पे सभी इस प्रकार के यहाँ पे रिमेन्स पाए गए हैं। ये जितना भी एरिया है यहाँ पे ये जो ब्लैक पॉलिश्ड वेयर है ये पाए गए हैं। सो, यहाँ पे जो एन बी बी डब्ल्यू यहाँ पे ये जो फेस है ये स्टार्ट हुआ था 500 बीसी, यानी कि जो फिफ्थ सेंचुरी है उसके आसपास यहाँ पे शुरू हुआ था। और इसी के साथ यहाँ पे जो सेटलमेंट है और जो पॉपुलेशन इसमें काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज देखने को मिला और इसी से यहाँ पे शुरू होता है Second Urbanization इंडिया में। तो यहाँ पे जो हड़प्पन टाउन्स है अब ये डिसअपियर हो चुका था 1900 बीसी के आसपास। तो यहाँ पे फर्स्ट अर्बनाइजेशन बोला जाता है हड़प्पन जो काल था। लेकिन अब यहाँ पे 1500 साल के बाद यहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट यहाँ पे नहीं देखने को मिली, लेकिन अभी यहाँ पे 1500 साल के बाद यहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट होना शुरू हुआ टाउन्स का, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो टाउन्स यहाँ पे इंक्रीज हो रहे थे, बढ़ रहे थे मिड जो गंगेटिक बेसिन्स है इसके आसपास फिफ्थ सेंचुरी बीसी में, सो इसी से यहाँ पे जो Second Urbanization है वो शुरू होती है।
सो यहाँ पे बहुत सारे जो टाउन्स हैं अब वो पाली संस्कृत जो टेक्स्ट हैं इसमें मेंशन किए गए हैं। जैसे कि अब जैसे कि यहाँ पे कौशाम्बी हो गया, श्रावस्ती हो गया, अयोध्या, कपिलवस्तु, वाराणसी, वैशाली, राजगीर, पाटलिपुत्र, चंपा, ठीक है, इन सभी की यहाँ पे एक्सकवेशन यहाँ पे की गई है। सो यहाँ पे जो साइन है हैबिटेशन के और यहाँ पे जो मड स्ट्रक्चर्स के, अब यहाँ पे ये, ये जो पाए गए हैं वो किस चीज़ को दर्शाता है, यहाँ पे जो अर्ली टाइम पीरियड था एन बी पी डब्ल्यू फेज का और जो मिडल पीरियड है इस चीज़ को यहाँ पे दर्शाता है, जो यहाँ पे एक्सकवेशन की गई थी। अब यहाँ पे जो वुडन के यहाँ पे पैलिसेड्स हैं अब वो भी यहाँ पे पाए गए हैं पटना में, ठीक है। यहाँ पे हमने लास्ट में, अभी मैं इसकी डायग्राम यहाँ पे इमेजेस लेना भूल गया, यहाँ पे ज़्यादातर जो अभी हम यहाँ पे कर रहे हैं, लेकिन हमने यहाँ पे लास्ट में देखा था कि जो ऐसे लकड़ियों से घेराबंदी यहाँ पे बना देते हैं, ठीक है, महल के चारों तरफ, उस प्रकार की यहाँ पे जो वुडन पैलिसेड्स हैं सो ये पाई गई हैं कहाँ पे, पटना में। क्लियर है। सो यहाँ पे ये जो मेनली रिप्रेजेंट करता है कि जो मौर्यन टाइम्स है उससे पहले का यहाँ पे ये टाइम पीरियड पाया गया। अब उसके बाद यहाँ पे जो हाउसेज है वो मेनली जो मड ब्रिक है और वुड यहाँ पे बने होते थे, और यहाँ पे जो आर्टिशियंस और जो मर्चेंट्स हैं अब यहाँ पे इन्हें गिल्ड्स में यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया जाता था, मतलब कि इनके संघ हुआ करते थे, ठीक है, जैसे स्मिथ हो गया, कारपेंटर, लेदर वर्कर हो गया, पेंटर्स हो गया। सो ये मेनली यहाँ पे इसे स्पेसिफाई किया गया है। सो मेनली यहाँ पे टोटल अठारह गिल्ड्स यहाँ पे पाए गए हैं। सो यहाँ पे ये जो कार्य करते थे इनका यहाँ पे किसके अंडर करते थे, विलेज हेडमैन होता था, सो उनके अंडर। और यहाँ पे ये जो क्राफ्ट सिस्टम होता था ये हेरिडिटरी होता था, मतलब कि जैसे यहाँ पे एक व्यक्ति के द्वारा यहाँ पे जो कार्य किया जा रहा है, let's suppose कि यहाँ पे कारपेंटर का काम किया जा रहा है, आगे जो इसका सन होगा वो भी क्या करेगा यहाँ पे कारपेंटर, ठीक है। सो इस प्रकार से यहाँ पे हेरिडिटरी सिस्टम होता था। और यहाँ पे जो प्रोडक्ट होते थे क्राफ्ट्स के उसे ट्रांसपोर्ट किया जाता था मर्चेंट्स के द्वारा लॉन्ग डिस्टेंस तक, यहाँ पे वो यहाँ पे व्यापार यहाँ पे किया जाता था। जो फाइन टेक्सटाइल हो गया, आइवरी ऑब्जेक्ट्स हो गया, पोर्ट्स हो गया, सो इन सभी चीज़ों के यहाँ पे यहाँ पे पाए जाते हैं कि ये ट्रेड काफ़ी दूर दूर तक फैला हुआ था उस समय में। सो ट्रेड के बारे में यहाँ पे देख लेते हैं। सो जितना भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट सिटीज़ है यहाँ पे वो रिवर बैंक्स के अलोंग ही यहाँ पे सिचुएटेड थी, और जो ट्रेड्स रूट्स है वो एक दूसरे को यहाँ पे कनेक्ट करते थे, यहाँ पे एक स्टेट को दूसरी स्टेट के साथ। अब यहाँ पे जो कौशल हो गया, मगध हो गया, इनके बीच में भी यहाँ पे जो ट्रेड होता था, ठीक है, मथुरा के थ्रू होता था यहाँ पे, और ये कहाँ तक फैला हुआ था, तक्षशिला तक फैला हुआ था यहाँ पे, ठीक है। सो आप देख सकते हैं कि जैसे कि सो यहाँ पे जो मगध और जो कौशल था उसका यहाँ पे जो व्यापार था वो मथुरा के होते होते यहाँ पे वो कहाँ तक फैला हुआ था, वो तक्षशिला तक यहाँ तक फैला हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि कितना लंबा यहाँ पे जो व्यापार, यहाँ पे जो रूट इनके द्वारा कवर किया जा रहा है, एक जगह से दूसरी जगह यहाँ पे जो लग्जरियस जो आइटम होती थी उनका यहाँ पे व्यापार बहुत ही बड़े पैमाने के ऊपर यहाँ पे किया जाता था। क्लियर है। और यहाँ पे मथुरा से यहाँ पे ये साउथ की तरफ यहाँ पे ट्रैवल करते थे, वेस्ट की तरफ यहाँ पे उज्जैन तक यहाँ पे ये ट्रैवल करते थे, और जो गुजरात कोस्ट है वहाँ तक ये ट्रैवल करते थे, जो इनके द्वारा व्यापार किया जाता था, ठीक है। सो मथुरा से यहाँ पे जैसे साउथ की तरफ के ये उज्जैन की तरफ यहाँ पे जो व्यापार इनका किया जाता था, और यहाँ पे जो गुजरात यहाँ पे जो कोस्टल एरिया है, ठीक है, यहाँ तक इनके द्वारा यहाँ पे जो व्यापार है वो किया जाता था। सो, यहाँ पे ये जो ट्रेड मेनली उस समय में जो मनी है वो इंट्रोड्यूस हो चुका था, जो पंच मार्क्ड कॉइन्स उसका यहाँ पे ये इस्तेमाल करने लग गए थे। सो निशिका, सतमना, सो यहाँ पे जो वैदिक टेक्स्ट है, सो इसमें यहाँ पे जो कॉइन्स के नेम्स है यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। सो यहाँ पे नेम आपको याद होने चाहिए। सो इनका इस्तेमाल यहाँ पे किया जाता था। और यहाँ पे सो उस समय में यहाँ पे जो प्रेस्टीज ऑब्जेक्ट्स हैं जो मेटल की ही बनी होती थी वो भी बहुत ज़्यादा यहाँ पे सर्कुलेट थी इस समय में। क्लियर है। सो, इसी के साथ में यहाँ पे जो वैदिक टाइम है, अब वहाँ पे जो बार्टर सिस्टम है ये भी साथ में चलता था, ठीक है, लेकिन यहाँ पे मेनली अब सर्कुलेशन जो हो चुका था यहाँ पे कॉइन्स का हो चुका था, ठीक है। बार्टर सिस्टम भी यहाँ पे चलता था और यहाँ पे म्यूचुअल गिफ्ट सिस्टम भी यहाँ पे था, यहाँ पे जो प्री बुद्धिस्ट टाइम्स था, ठीक है, यहाँ पे जो गिफ्ट वगैरह यहाँ पे दिया जाता था जिसे बलि यहाँ पे बोला जाता था। सो, यहाँ पे जो कैटल है अब इसे भी यहाँ पे सर्व किया जाता था यहाँ पे पर्पस ऑफ करेंसी, ठीक है। तो जैसे गाय हो गया, बकरी हो गया, भेड़ हो गया, सो ये भी यहाँ पे अगर कोई भी महँगी वस्तुएँ जो लग्जरियस आइटम अगर खरीद रहा है तो इसके पर्पस से वो कैटल भी यहाँ पे एक्सचेंज किया करते थे। क्लियर है। सो कॉइन्स यहाँ पे जो बनाए जाते थे मेटल के वो फर्स्ट अपीयर हुए थे गौतम बुद्धा के टाइम पीरियड में। पंच मार्क्ड कॉइन्स सिल्वर और मेनली कॉपर के यहाँ पे बने होते थे। सो पाली टेक्स्ट यहाँ पे भी जो मनी का यहाँ पे इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता था। सो इसमें पाली टेक्स्ट में यहाँ पे लिखा हुआ है कि यहाँ पे जो ये कॉइन्स का इस्तेमाल किया करते थे वेज यहाँ पे जो देने के लिए या गुड्स खरीदने के लिए, सो इन चीज़ों में यहाँ पे इस्तेमाल इनका किया जाता था। सो उसके बाद यहाँ पे राइटिंग के बारे में देख लेते हैं। सो अर्बनाइजेशन है यहाँ पे जो ज़्यादा यहाँ पे मजबूत किया स्टेट को और यहाँ पे व्यापार को भी मजबूत किया। सो इसके साथ यहाँ पे जो रीडिंग और राइटिंग है ये प्रमोट यहाँ पे हुआ उस समय में। सो यहाँ पे बोला जाता है कि हड़प्पन कल्चर के बाद जब ये ख़त्म हो गया था, सो यहाँ पे अशोका टाइम पीरियड से कुछ सेंचुरी पहले यहाँ पे जो राइटिंग है वो अस्तित्व में आई, वो शुरू हुई थी। सो ऐसा यहाँ पे माना जाता है।
सो अर्लीस्ट रिकॉर्ड यहाँ पे नहीं मिले हैं, ये डिस्ट्रॉय यहाँ पे ख़त्म नष्ट हो चुके हैं। कारण क्या है कि हो सकता है कि जो पहले ये लिखते थे वो वुडन के ऊपर लिखते थे, सो वुडन इतना समय तक यहाँ पे नहीं रहेगा, तो वो यहाँ पे इसलिए हमें राइटिंग के जो रिकॉर्ड्स हैं वो नहीं मिले हैं। क्लियर है। सो यहाँ पे ये जो राइटिंग रिकॉर्ड्स हैं अब यहाँ पे बहुत ही ज़रूरी हैं। सो इससे हमें बहुत कुछ पता लगता है उस समय के बारे में, जैसे ट्रेड किस प्रकार का था, टैक्स सिस्टम किस प्रकार का था, यहाँ पे लार्ज आर्मी को वह मेंटेन करके रखते थे, किस प्रकार से करते थे। क्लियर है। जब हम मौर्यन यहाँ पे शुरू करेंगे तो उसका जो पार्ट नंबर वन होगा, सो पार्ट नंबर वन में यहाँ पे मैं जो अर्थशास्त्र है जो कौटिल्य के द्वारा लिखी गई थी, चाणक्य के द्वारा, इसके बारे में डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा, और जो इंडिका जो पुस्तक है, ठीक है, उसके बारे में, इन दोनों के बारे में यहाँ पे डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा पार्ट नंबर वन में। पार्ट नंबर टू में हम देखेंगे कि जो मौर्यन एम्पायर उसके बारे में चंद्रगुप्त मौर्य के। क्लियर है। तो थोड़ा डिटेल में चलेंगे क्योंकि यूपीएससी मेंस के लिए यहाँ पे आपको सब कुछ करवाया जा रहा है। तो चलिए यहाँ पे नेक्स्ट देखते हैं। सो, यहाँ पे जो टेक्स्ट है सोल्व सूत्रा, सो यहाँ पे मेनली डील करते हैं कि जो मेजरमेंट थी यहाँ पे उस समय में जो इस्तेमाल की जाती थी, तो उस चीज़ के यहाँ पे लिखा हुआ है सुल्भ सत्रह में, ठीक है, सूत्रा में, सॉरी। सो यहाँ पे डिमार्केशन यहाँ पे फील्ड की किस प्रकार के की जाएगी या हाउसेस को किस प्रकार से यहाँ पे मेजर करना है, सो इस सभी के बारे में यहाँ पे लिखा हुआ है। सो नेक्स्ट यहाँ पे रूरल इकोनॉमी के बारे में देख लेते हैं यहाँ पे। सो यहाँ पे उस समय में जो prince, priest, artisan, traders, administrator, military personnel, जो भी यहाँ पे अदर फंक्शनरी जो उस समय में कार्य करती थी, ये यहाँ पे ना हो सकती थी अगर तो यहाँ पे टाउन्स में टैक्स सिस्टम, ट्रिब्यूट्स और जो टीथिस हैं, अगर ये ना होते उस समय में तो यहाँ पे ये चीज़ें मिलना मुश्किल थी उस समय में, क्योंकि यहाँ पे ये जितनी भी चीज़ें थी ये किसके ऊपर डिपेंड करती थी, टैक्सेस, ट्रिब्यूट्स, यहाँ पे टीथिस यहाँ पे जो दिए जाते थे। सो इसकी वजह से ही यहाँ पे ग्रो देखने, ग्रोथ देखने को यहाँ पे मिल रही थी। जैसे कि अगर आज के समय में हम देखें कि जो देश में डेवलपमेंट होती है वो किस प्रकार से होते हैं, जो भी टैक्सेस यहाँ पे हमारे द्वारा यहाँ पे दिया जाता है, सो वो पैसा जो सरकार के द्वारा तक पहुँचता है वो वही यहाँ पे जो पैसा होता है वो डेवलपमेंट के ऊपर यहाँ पे लगाती है। सो इसी प्रकार से यहाँ पे जो टैक्सेस हैं यहाँ पे ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। यहाँ पे जो नॉन एग्रीकल्चरिस्ट थे, अब यहाँ पे ये जो टाउन्स में रहते थे, ठीक है, यहाँ पे ये क्या करते थे, सो इनके द्वारा यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग कार्य किए जाते थे, जैसे आर्टिशंस हो गया, ट्रेड्स हो गया। सो यहाँ पे जो एग्रीकल्चरिस्ट होते थे, ठीक है, यहाँ पे इनका काम क्या था, यहाँ पे जो यहाँ पे सो, जो क्रॉप्स हैं उसे उगाना। यहाँ पे वो क्या करते थे, यहाँ पे जो जैसे ग्रेन्स हो गया, यहाँ पे अनाज वगैरह हो गया, वो इन्हें यहाँ पे मिलता था। इसके बदले में ये क्या करते थे, यहाँ पे जो आर्टिशियंस और ट्रेडर्स का जो काम होता था वो यहाँ पे किया करते थे। अब जैसे यहाँ पे जो टाउन में रहते थे, टूल्स हो गया, क्लॉथ हो गया, ठीक है, ये जितनी भी चीज़ें थी वो इनके द्वारा यहाँ पे बनाई जाती थी। सो यहाँ पे एक दूसरे के ऊपर क्या थे, ये डिपेंडेंट थे। सो जो यहाँ पे N B P W phase, so इससे यहाँ पे जो कोसंबी है, सो यहाँ पे जो डिस्कवर किए गए हैं जो आयरन टूल्स यहाँ पे mainly axes, edges, knives, razors, nails, sickles, so ये पाए गए हैं यहाँ पे, कहाँ पे, कोसंबी में पाए गए हैं, जो इसके अवशेष हैं, जो इसके रिमेन्स हैं वो पाए गए हैं। सो पाली टेक्स्ट में यहाँ पे मेनली तीन तरह के विलेजेस के बारे में जिक्र किया गया है। सो फर्स्ट यहाँ पे जो कैटेगरी आती है, जो मेनली जो विलेजेस हैं इसमें अलग अलग तरह की जो कास्ट और कम्युनिटीज़ यहाँ पे देखने को मिलेगी। और यहाँ पे इसका यहाँ पे जो हेड, यहाँ पे जो हेड है वो कौन है, विलेज हेडमैन, जिसे बोजक के नाम से जाना जाता है। सेकंड जो टाइप यहाँ पे पाई गई है पाली टेक्स्ट में वो क्या है, वो है यहाँ पे सब अर्बन विलेजेस। अब यहाँ पे सो मेनली जो क्राफ्ट विलेजेस, मतलब जो कारपेंटर विलेजेस हो गया, चैरियट मेकर्स हो गया, ठीक है, ये सारे यहाँ पे कार्य किए जाते थे। सो इसके जो अवशेष हैं वो वाराणसी के नज़दीक यहाँ पे पाए गए हैं। अब यहाँ पे ये जो विलेजेस है, विलेजेस थे, अब यहाँ पे ये एक मार्केट प्रोवाइड करते थे, क्लियर है। अब यहाँ से जैसे कोई भी कारपेंटर का काम हो गया, आयरन मेकिंग का काम हो गया, ठीक है, इस प्रकार के जितने भी कार्य थे वो इनके द्वारा यहाँ पे किया जाता था। वो इनकी यहाँ पे एक अलग से यहाँ पे मार्केट यहाँ पे हुआ करती थी, क्लियर है, जो कि यहाँ पे टाउन को जो ग्रामीण क्षेत्र है उनसे जोड़ा करती थी ये। थर्ड टाइप है यहाँ पे, सो मेनली ये बॉर्डर विलेजेस हुआ करते थे, ठीक है, यहाँ पे जो आउटर लिमिट्स है वहाँ पे ये सिचुएटेड थे, जो कंट्री साइड जो ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पे, ठीक है, उसके जो आउटर एरिया जो बॉर्डर लैंड है वहाँ पे ये थर्ड कैटेगरी थी यहाँ पे, क्लियर है। सो यहाँ पे इसके सराउंडिंग यहाँ पे फॉरेस्ट भी हुआ करते थे। सो यहाँ पे जो विलेज लैंड है अब वो डिवाइडेड थी यहाँ पे कल्टीवेबल प्लॉट्स में, और यहाँ पे हर फैमिली को यहाँ पे डिवाइडेड थी, यहाँ पे प्लॉट उन्हें दे दिए जाते थे। अब यहाँ पे ये जो हर फैमिली के लोगों को जो यहाँ पे प्लाट दिए जाते थे वो क्या करते थे, यहाँ पे फेंसिंग किया करते थे इरिगेशन के लिए, जैसे यहाँ पे खुदाई की जाती थी रिवर्स वगैरह, ठीक है, वो जो सिस्टम था यहाँ पे पॉन्ड्स उनके द्वारा यहाँ पे नहरों का निर्माण किया जाता था यहाँ पे इरिगेशन खेतों में यहाँ पे प्रोवाइड करने के लिए। सो ये सारे कार्य किसके अंडर होते थे, ये जो विलेज हेडमैन होता था उसके अंतर्गत ये सारे किए, कार्य किए जाते थे। अब यहाँ पे जो किसान है अब उन्हें यहाँ पे वन सिक्स हिस्सा देना पड़ता था अपनी प्रोड्यूस का एज ए टैक्स। मतलब कि अगर तो यहाँ पे जो खेत है अगर तो उसमें से साठ किलो यहाँ पे गेहूं निकल रहा है तो इसका जो वन सिक्स होगा वो कितना होगा, टेन के जी। ये टेन के जी इन्हें टैक्स के रूप में यहाँ पे देना होता था।
सो टैक्सेस यहाँ पे जो डायरेक्टली जो रॉयल एजेंट्स हैं उनके द्वारा कलेक्ट किया जाता था, कोई इंटरमीडिएट सिस्टम यहाँ पे नहीं होता था, ठीक है, जो ब्रोकर्स वगैरह नहीं थे, तो यहाँ पे डायरेक्टली ये लिया जाता था। कुछ यहाँ पे जो विलेजेस हैं, अब यहाँ पे वो ब्राह्मण्स को भी यहाँ पे दिए गए थे या जो बड़े-बड़े जो मर्चेंट्स होते हैं उन्हें भी दिए गए थे। अब यहाँ पे ये क्या करते थे, जो वही सेम सिस्टम यहाँ पे जो लैंड है उसे यहाँ पे डिवाइड कर दी जाती थी, यहाँ पे जो स्लेव्स होते थे उनसे यहाँ पे कार्य लिए जाते थे। सो इस प्रकार से ये अपना जीवन व्यतीत करते थे। गहपतिस कौन थे यहाँ पे? सो यहाँ पे जो रिच पीजेंट थे, ठीक है, सो वो थे यहाँ पे, इनका जो स्टेटस था वो सेम था जैसे वेश्यास थे, ठीक है। सो वेश्यास और यहाँ पे जो गृहपति हैं तो यहाँ पे ये दोनों क्या हैं, इक्वल हैं यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे जो शाली टर्म का इस्तेमाल किया गया है वो यहाँ पे ट्रांसप्लांटेशन के लिए किया गया है, ठीक है। यहाँ पे ये पाली, प्राकृत, संस्कृत टेक्स्ट यहाँ पे बहुत ज़्यादा इसका यहाँ पे इस्तेमाल हुआ है। सो मेनली पैडी के लिए यहाँ पे किया गया है ट्रांसप्लांटेशन, मतलब कि यहाँ पे जैसे एक पौधा यहाँ पे उगाया गया, इसे यहाँ से हटाकर यहाँ पे कहीं दूर यहाँ पे इसे उगा देना, ठीक है, ट्रांसप्लांटेशन। अब जैसे यहाँ पे जो पैडी है, अब पैडी को क्या करते थे, जैसे पहले के समय में क्या होता था कि यहाँ पे एक ही जगह पे वो उगाते थे, यहाँ पे बीज यहाँ पे लगाते थे, ठीक है। सो पैडी यहाँ पे जो राइस जो चावल होते थे, अब उसकी यहाँ पे जो प्रोड्यूस है वो इतनी ज़्यादा मात्रा में नहीं होती थी। लेकिन यहाँ पे जब इन्होंने जो ये सैपलिंग सिस्टम इन्होंने शुरू किया था, पैडी सैपलिंग, ठीक है, सिस्टम यहाँ पे जो शुरू किया था इन्होंने, तो क्या था यहाँ पे जो सैपलिंग यहाँ पे छोटे छोटे यहाँ पे जो पौधे उग जाते हैं, उसके बाद उन्हें यहाँ पे दूसरी जगह पे जब लगाया जाता है तो इससे यहाँ पे जो पैदावार है चावल की वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी, ठीक है। सो यहाँ पे एक नया रेवोल्यूशनरी यहाँ पे फेस देखने को मिला, तो इनके द्वारा यहाँ पे यूज़ किया गया। सो इसका यहाँ पे टर्म आप लोगों को पता होना चाहिए, शाली, ठीक है। तो नेक्स्ट यहाँ पे इसके अलावा यहाँ पे जो किसान है वो barley, pulses, millets, cotton, sugar cane, ठीक है, जो गन्ना होता है, सो ये भी ये उगाया करते थे। अब यहाँ पे अब यहाँ पे जो किंग हुआ करते थे उनके द्वारा जो आर्मी को मेंटेन करना हो गया, ठीक है, टैक्सेस को कलेक्ट करना हुआ, सो ये सब कुछ यहाँ पे पॉसिबल हो पाया। यहाँ पे ये जितना भी सिस्टम है, यहाँ पे लार्ज जो टेरिटरी स्टेट्स है यहाँ पे, ठीक है, उन्हें यहाँ पे बनाया गया, सस्टेन यहाँ पे रखा गया, तो ये सब कुछ यहाँ पे हुआ पॉसिबल टैक्सेस बेसिस के ऊपर, और यहाँ पे जो मेंटेन यहाँ पे आर्मी इनके द्वारा की गई थी उस बेसिस के ऊपर। क्लियर है। सो, यहाँ पे प्लेलिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, सभी की यहाँ पे हिस्ट्री की वीडियो को फाइंड आउट करने की ज़रूरत नहीं है। सो, यहाँ पे आपको अलग अलग पेजेस जैसे Instagram, Facebook, Telegram, आप इन्हें फॉलो कर सकते हैं। सो, इन सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए गए हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के बारे में देख लेते हैं। सो, यहाँ पे जो राजा, हाईएस्ट ऑफिशियल स्टेटस यहाँ पे होता था उसका, और यहाँ पे प्रोटेक्शन प्रोवाइड की जाती थी लोगों को, और यहाँ पे जो उनकी प्रॉपर्टीज़ है उनको यहाँ पे जो प्रोटेक्शन है वो प्रोवाइड करने का कार्य होता था राजा का। सो, राजा यहाँ पे बहुत सारे ऑफिशियल्स होते थे, जो अधिकारी होते थे वो राजा की मदद करते थे। यहाँ पे हायर ऑफिशियल्स यहाँ पे महामत्रा जिन्हें बोला जाता है, सो अलग अलग फंक्शंस इनके द्वारा परफॉर्म किए जाते थे, जैसे कि मिनिस्टर हो गया, जो मंत्रिमंडल हो गया, ठीक है, कमांड यहाँ पे कमांडर हो गया, सेनापति, जज, chief accountant, head of the royal harem हो गया, ठीक है, तो जो महल वगैरह जो होते हैं सो मेनली उसके जो हेड होते हैं, सो इसकी देखरेख वगैरह जो करना वो सारा इनका कार्य होता है। उसके बाद यहाँ पे अयुक्तास, अयुक्ता यहाँ पे जो क्लास थी ऑफिसर की, ठीक है, तो यहाँ पे वो भी एक सिमिलर फंक्शन यहाँ पे किया करता था। यहाँ पे कुछ स्टेट्स इनके अंडर हुआ करती थी। उसके बाद विलेज हेडमैन यहाँ पे रूरल एडमिनिस्ट्रेशन था, ग्रामीणी, सो यहाँ पे इनिशियली जो हेडमैन यहाँ पे हुआ करते थे वो लीडर होते थे ट्राइबल रेजिमेंट्स के, ठीक है, तो यहाँ पे इसे क्या बोला गया, ग्रामीणी बोला गया इन्हें, ठीक है। तो यहाँ पे लीडर ऑफ द ग्राम या जो ट्राइबल मिलिट्री यूनिट होती है, सो उनके यहाँ पे लीडर इन्हें बोला जाता है ग्रामीणी। तो ग्रामीणी यहाँ पे इसे ट्रांसफॉर्म किया गया village headman pre Mauryan times के पहले। तो विलेज हेडमैन यहाँ पे इसे अलग अलग टाइटल यहाँ पे दिए गए, जैसे कि ग्राम भोजक, ग्रामीणी, ग्रामिका, सो इस प्रकार से अलग अलग यहाँ पे टाइटल दिए गए। सो यहाँ पे जो टाइटल ग्रामीणी अभी भी यहाँ पे श्रीलंका में देखने को मिलता है आज के समय में भी। सो eighty six thousand, eighty six thousand, so यहाँ पे ग्रामिकाज यहाँ पे पाए गए बिंबिसार के टाइम पीरियड में, मतलब कि देख सकते हैं कि 86,000 विलेजेस सो जिसके ऊपर यहाँ पे रूल किया बिंबिसार ने। सो इतना बड़ा यहाँ पे एम्पायर था बिंबिसार का। सो विलेज हेडमैन यहाँ पे सो मेनली जो टैक्सेस वगैरह हो गया विलेजेस से वो कलेक्ट करना हो गया, और यहाँ पे लो एंड ऑर्डर, ठीक है, अपनी लोकेलिटी जो इनका एरिया होता था वहाँ पे मेंटेन करना हो गया। सो ये कार्य यहाँ पे इसे दिए गए थे, क्लियर है। सो पीडीएफ फाइल की फॉर्मेट में अगर आपको नोट्स चाहिए ये सभी बहुत ही कम कॉस्ट के ऊपर मिल जाएंगे। कमेंट सेक्शन में नंबर गिवन है, आप मुझे व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज कर सकते हैं। सो नेक्स्ट यहाँ पे लास्ट टॉपिक देखते हैं पार्ट नंबर वन का, army and taxation system. So यहाँ पे जो स्टेट पावर यहाँ पे जो इंक्रीज हुई थी, ठीक है, तो वो मेनली किस चीज़ को यहाँ पे इंडिकेट करते हैं, यहाँ पे लार्ज प्रोफेशनली आर्मी यहाँ पे जो उस समय में थी। सो, यहाँ पे जो हॉर्स चैरियट थे, अब यहाँ पे इनकी जो इंपॉर्टेंस थी वो ख़त्म हो चुकी थी, जो मेनली आर्यन के द्वारा वैदिक समय में यहाँ पे जो इनके द्वारा शुरू किया गया था उनकी इंपॉर्टेंस ख़त्म हो चुकी थी। मेनली यहाँ पे एलिफेंट सब बहुत ज़्यादा यहाँ पे देखने को मिलते थे, वॉर वगैरह में, जिसकी वजह से यहाँ पे इनकी आर्मी और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती थी। फिस्कल सिस्टम यहाँ पे देखने को मिलता था, वेल इस्टेब्लिश हो चुका था। यहाँ पे मेटल कॉइन्स वगैरह, ठीक है, पंच मार्क्ड कॉइन्स यहाँ पे ये आ चुके थे। क्षत्रिय और जो ब्राह्मण थे अब इन्हें छूट दी गई थी, टैक्सेस वगैरह इन्हें नहीं पे करने पड़ते थे। अब सारा जो बर्डन था वो किसके ऊपर आ चुका था, वो फेशियल्स और गृहपति जो हैं, सो इनके ऊपर यहाँ पे सारा बर्डन आ चुका था, इन्हें यहाँ पे टैक्स पे करना होता था और जो शूद्र होते थे उन्हें भी टैक्स पे करना होता था। अब यहाँ पे जो बलि, यहाँ पे जो वॉलंटरी पेमेंट यहाँ पे ट्राइब्समैन के द्वारा यहाँ पे दी जाती थी अपने चीफ्स को वैदिक टाइम से ही। तो यहाँ पे पहले तो ये इतना ज़्यादा यहाँ पे कंपलसरी नहीं था, इंपॉर्टेंट नहीं था, अब जिसकी इच्छा होती थी वो दे देता था। लेकिन अभी यहाँ पे कंपलसरी कर दिया गया था यहाँ पे कि हर किसान को यहाँ पे ये बलि जो है वो देनी होगी, ठीक है, मतलब कि यहाँ पे जो पेमेंट है वो देनी होगी in the age of the Buddhist. So अब यहाँ पे जो ऑफिसर्स हैं अब वो नियुक्त किए गए थे। अब यहाँ पे ये जो बलि है, ठीक है, इसे यहाँ पे कलेक्ट करने के लिए, और इन्हें यहाँ पे क्या बोला गया, इन्हें बलि साधका बोला गया, ठीक है, जो यहाँ पे ये कलेक्ट करते थे। अब इसके अलावा जैसे कि अभी हमने लास्ट में भी देखा था कि जो किसान है अब उन्हें यहाँ पे वन सिक्स प्रोड्यूस यहाँ पे टैक्स के रूप में देना होता था, लेकिन इसके अलावा इन्हें अदर कार्य भी यहाँ पे करने होते थे। अब जैसे आर्टिशंस की बात करें यहाँ पे, अब उन्हें यहाँ पे महीने में एक दिन फ्री में राजा के लिए काम करना होता था, ठीक है, उसके लिए उसे कोई पैसा नहीं दिया जाएगा। दूसरा यहाँ पे जो ट्रेडर्स हैं अब उन्हें यहाँ पे कस्टम ड्यूटी पे करनी होती थी, जो भी वो सामान वगैरह अपना बेचते थे उसके ऊपर, ठीक है। तो और यहाँ पे क्या था कि जो टोल है वो यहाँ पे कलेक्ट किया जाता था ऑफिसर्स के द्वारा। अब जैसे आज के समय में भी टोल यहाँ पे लिया जाता है जब भी हम एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, ठीक है, तो टोल यहाँ पे वो कलेक्ट किया जाता है। उस समय में भी किया जाता था जब वो एक स्टेट से दूसरी स्टेट में जाया करते थे, जिन्हें मेनली शाउल कीका बोला जाता है। अब यहाँ पे जो सभा और समिति थी अब इनकी इंपॉर्टेंस है वो ख़त्म होने लग गई थी। अब इसे यहाँ पे एक अनदर न्यू बॉडी यहाँ पे बनाई गई जिसे परिषद बोला गया। तो मेनली ये ब्राह्मण्स के द्वारा यहाँ पे इन्फ्लुएंस देखने को मिलते हैं, सो उनके द्वारा यहाँ पे परिषद यहाँ पे नियुक्त की जाती थी, यहाँ पे कार्य किए जाते थे, उन्हीं के अंडर यहाँ पे डिसीजन वगैरह लिए जाते थे। तो ये राजा की देखरेख में होता था। अब यहाँ पे सभा और समिति यहाँ पे ये खत्म हो चुकी थी। क्लियर है? सो आई होप आपको पार्ट नंबर वन समझ में आया होगा। सो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर देना।